नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Hindi में। आज का हमारा टॉपिक है send automated Holi wishes on WhatsApp. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप एक ऐसा अमेजिंग automation बना सकते हैं कि आप ऑटोमेटिकली WhatsApp पे मैसेज भेज सकते हैं होली विश के साथ अपने लव्ड वंस को, कस्टमर्स को या फिर क्लाइंट्स को। जी हाँ, पॉसिबल है। आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग automation सॉफ्टवेयर है। तो इधर पर आपको क्या करना है, इधर पर आपको कुछ इस तरीके का automation बनाना है। अब Pabbly Connect में हम यूज करते हैं ट्रिगर और एक्शन का। तो ट्रिगर में आपको सबसे पहले लेना है स्केड्यूल बाय Pabbly, जिसकी मदद से आप आपके workflow को स्केड्यूल करेंगे पर्टिकुलर टाइम के लिए। तो इधर पर आप वंस लेंगे, मतलब एक दिन के लिए आप आपके workflow को ट्रिगर करना चाहते हैं, मतलब होली वाले दिन आपका workflow ट्रिगर हो, इसलिए आप इधर पर स्केड्यूल कर देंगे वंस। फिर आपको एक्शन स्टेप में लेना है गूगल शीट, जिसमें आप गेट कॉन्टैक्ट डिटेल्स की मदद से आपने जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स ऐड करके रखी हैं, जैसे कि फोन नंबर, नेम वगैरह, तो ये आप इधर पर फेच करेंगे Pabbly Connect में। फिर आपको लास्ट एक्शन स्टेप पे लेना है कोई भी official WhatsApp API, for example WhatsApp cloud API, वाटी एक्सेट्रा, जिसकी मदद से आप WhatsApp पे मैसेज भेजेंगे। तो मेरे यूज केस में मैं यूज कर रहा हूँ whatsapp cloud api का, जो कि एक पॉपुलर whatsapp api है। इसकी मदद से हम WhatsApp पे मैसेज भेजेंगे। तो दोस्तों क्या आप भी ये पूरा प्रोसेस step by step सीखना चाहते हैं? तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस step by step. यहाँ पर मैंने एक स्प्रेडशीट क्रिएट कर ली है जिसका नाम है कस्टमर्स कॉन्टैक्ट डिटेल्स। तो यहाँ पर मैंने मेरे कस्टमर की डिटेल्स ऐड कर ली हैं, जैसे कि फुल नेम, मोबाइल नंबर। तो आपको भी यहाँ पर एक स्प्रेडशीट क्रिएट कर लेना है जिसमें आप आपके कस्टमर या फिर कॉन्टैक्ट की डिटेल्स ऐड करेंगे WhatsApp नंबर के साथ। और इधर पर मैंने whatsapp cloud api में एक टेम्पलेट भी क्रिएट कर लिया जिसकी मदद से हम WhatsApp पर मैसेज भेजेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट करके रखा है, आप आपके अकॉर्डिंग जो भी मैसेज भेजना चाहते हैं आप उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम whatsapp cloud api की मदद से WhatsApp पे मैसेज भेजेंगे, ठीक है, होली का एक विश भेजेंगे हमारे कस्टमर या क्लाइंट्स को, ठीक है, ये हमारा कंप्लीट ऑब्जेक्टिव है। तो चलिए सीखते हैं पूरा प्रोसेस step by step. सीधे आपको ले चलता हूँ Pabbly Connect के लैंडिंग पेज पे। दोस्तों आप भी इस पेज पे आ सकते हैं, सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके pabbly dot com slash connect. यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं केवल दो मिनट में। दोस्तों आपको अकाउंट क्रिएशन पे हर महीने हंड्रेड फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप ऐसे अमेजिंग automation टेस्ट कर सकते हैं Pabbly Connect में। मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ इसलिए मैं क्लिक करूँगा साइन इन पर। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, वो क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पर आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट workflow का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली आपको यहाँ पर आपकी workflow को कोई नाम देना है और सिलेक्ट फोल्डर से आपको पर्टिकुलर फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी पर्टिकुलर फोल्डर में आप आपकी workflow को सेव करना चाहते हैं। अगर आप न्यू फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप क्रिएट अ न्यू फोल्डर वाली बटन पे क्लिक करके इधर से न्यू फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा क्रिएट workflow पे और लेट्स से यहाँ पर मेरी workflow को नाम देना चाहता हूँ send automated Holi wishes on WhatsApp. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पर आपकी workflow को।
उसके बाद सिलेक्ट फोल्डर से मैं पर्टिकुलर फोल्डर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं WhatsApp automation वाले फोल्डर में मेरी वर्कफ्लो को सेव करूँगा। क्लिक करेंगे क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पर आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे automation में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे automation को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी automation में। तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज करना है। सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे, तो यहाँ पर आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज करना है। तो चूज ऐप में सबसे पहले आपको यहाँ पर चूज करना है स्केड्यूल, ठीक है। तो स्केड्यूल एक अमेजिंग फीचर है Pabbly का, जिसकी मदद से आप आपके वर्कफ्लो को स्केड्यूल कर सकते हैं, ठीक है। तो इधर पर आपको ऑप्शन मिलता है how often you want to run your workflow. तो इधर पर आप देख सकते हैं at regular interval, once every day, days of the week, days of the month. हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है कि हमको एक ही बार हमारे वर्कफ्लो को रन करना है, जो कि है होली वाले दिन, ठीक है। मतलब हम होली वाले दिन होली विश भेजना चाहते हैं WhatsApp पर हमारे कस्टमर या क्लाइंट को, ठीक है। तो इधर पर मैं चूज कर लेता हूँ वंस, है ना। इधर पर हम एक ही बार वर्कफ्लो रन कराना चाहते हैं, उसी दिन हम विश भेजना चाहते हैं होली की, ठीक है। और इधर से आप आपके according date and time select कर सकते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल होली है 25 तारीख को, ठीक है, तो यहाँ पर 25 तारीख सेलेक्ट कर ली। और इधर से आप आपके अकॉर्डिंग टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं कि किस पर्टिकुलर टाइम पे आपको वो विश भेजना है, ठीक है। तो इधर पर मैं चूज़ कर लेता हूँ लेट से 10 ए एम, मैं 10 बजे सुबह भेजना चाहता हूँ विश होली की WhatsApp पर मेरे कस्टमर को, ठीक है। तो आप इधर पर देख सकते हैं डेट एंड टाइम हमने इधर पर सिलेक्ट कर लिया है और उसके बाद इधर पर मैं क्लिक करूंगा सेव वाली बटन पे। ओके, तो आप इधर पर देख सकते हैं how often you want to run your workflow में शो हो रहा है वंस। हमारा वर्कफ्लो एक बार रन होगा, कब रन होगा, डेट एंड टाइम यहाँ पर शो हो रहा है 2024 मार्च 25 10 बजे हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा, ठीक है। अब इधर पर आप देख सकते हैं डेट में इधर पर 4:30 शो हो रहा है, तो ये जो शो हो रहा है ये हमको यूटीसी फॉर्मेट में शो हो रहा है और यूटीसी फॉर्मेट जो है वो हमारे लोकल टाइम जोन से 5:30 आवर्स अहेड है, ठीक है। तो इसलिए वो यहाँ पर 4:30 शो हो रहा है। ऑलराइट, तो हमने हमारे automation की जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। हमने हमारे वर्कफ्लो को स्केड्यूल कर दिया है वन, ठीक है। तो अब आपको क्या चूज करना है, अब आपको चूज करना है गूगल शीट। एक्शन स्टेप में आएंगे क्योंकि गूगल शीट में हमने हमारे कस्टमर की डिटेल्स ऐड करके रखी हैं, तो हमको इधर पर Pabbly Connect में उनको फेच करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको चूज ऐप में चूज करना है गूगल शीट्स। तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ गूगल शीट्स और नीचे से हम गूगल शीट्स चूज कर लेंगे। एक्शन इवेंट आपको यहाँ पर चूज करना है गेट रोज, ठीक है। Retrieves rows from the sheet based on the specified range, ठीक है। तो इधर पर गेट रोज की मदद से जितना भी हमको डेटा इधर पर हमने ऐड करके रखा है वो हमको यहाँ पर हम Pabbly Connect में ले सकते हैं, ठीक है। फिर आपको क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो इधर पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट गूगल शीट्स अकाउंट। तो बेसिकली आपको यहाँ पर जो गूगल शीट्स का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का।
तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रीवियस सेव्ड कनेक्शन शो होते हैं। अगर आप यहाँ पर चाहते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है साइन इन विद गूगल और नेक्स्ट स्टेप में आपको पर्टिकुलर गूगल अकाउंट चूज कर लेना है जिसमें आपका गूगल शीट का एक्सेस है। मैंने ऑलरेडी कनेक्शन बिल्ड करके रखा है तो मैं सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा रहा हूँ। क्लिक करेंगे सेव वाली बटन पे और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो गूगल शीट्स का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड देख सकते हैं, सिलेक्ट स्प्रेडशीट, सिलेक्ट शीट और रेंज। तो यहाँ से आपको पर्टिकुलर स्प्रेडशीट चूज करना है जिसमें आपने आपके कस्टमर की डिटेल्स ऐड करके रखी है या जिस पर्टिकुलर स्प्रेडशीट पे आप काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम इस पर्टिकुलर स्प्रेडशीट पे काम कर रहे हैं जिसका नाम है कस्टमर्स कॉन्टैक्ट डिटेल्स। तो यहाँ पर मैंने इस पर्टिकुलर स्प्रेडशीट को कर लिया है चूज। उसके बाद आप इधर से शीट चूज करेंगे तो यहाँ पर मैं एक ही शीट में काम कर रहा हूँ तो इधर पर शीट वन ही रहने देंगे और फिर आपको इधर पर देना है रेंज, ठीक है। तो रेंज में आपको क्या देना है, enter the range of the sheet here, example given है, ठीक है, ए टू कोलन डी फाइव। तो यहाँ पर आपको रेंज में समझा देता हूँ, चलते हैं गूगल शीट में। तो इधर से डेटा स्टार्ट कहाँ से हो रहा है हमारा, यहाँ से आप देख सकते हैं ए टू से डेटा स्टार्ट हो रहा है, है ना, कस्टमर की डिटेल्स ऐड करके रखी हमने ए टू से, और ये खत्म कहाँ हो रही है शीट, यहाँ पर आप देख सकते हैं डेटा है मेरा बी सिक्सटी सिक्स तक, ठीक है। अब मेरे को नहीं पता यहाँ पर मैं और भी डिटेल्स ऐड करूँगा ना, हमको नहीं पता है, हम इधर पर मान लीजिए और डिटेल्स ऐड करते हैं तो हमको उसके बाद का रेस्पॉन्स भी चाहिए। तो इधर पर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आपको रेंज कुछ इस तरीके से देना है। तो इधर पर जहाँ से डेटा स्टार्ट हो रहा है वो आपको तो देना ही है यहाँ पर, तो यहाँ पर देते हैं ए टू, फिर आपको इधर पर कोलन इंसर्ट करना है और फिर आपको पर्टिकुलर कॉलम देना है जिसमें डेटा है, ठीक है। तो इधर पर मैं जो सेल है उसकी वैल्यू नहीं दे रहा हूँ, ए टू कोलन बी दे रहा हूँ, क्योंकि इधर पर हम बाद में डेटा अगर ऐड करते हैं तो उसका रेस्पॉन्स भी हमको कैप्चर होना चाहिए, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप इधर पर रेंज देंगे, फिर आपको इधर पर सिंपली क्लिक करना है save and send test request वाली बटन पे और आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। अब इधर पर जो हमको रेस्पॉन्स मिला है ये हमको सेग्रीगेट होके मिल गया, हमको कलेक्टिव रेस्पॉन्स यहाँ पर चाहिए, ठीक है। इधर पर हमको ये जो रेस्पॉन्स मिला है ये सिंपल रेस्पॉन्स मिला है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सिंपल रेस्पॉन्स वाली बटन को ऑफ कर दूंगा इधर पर, ठीक है। इसको हम इधर पर करते हैं ऑफ और फिर हम इधर पर क्लिक करते हैं सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट वाली बटन पे। तो आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर रेस्पॉन्स मिल गया है कलेक्टिव मैनर में। इधर पर आप देख सकते हैं पूरा का पूरा डेटा हमको यहाँ पर रिसीव हो गया है जो हमने हमारी गूगल शीट की रो में ऐड करके रखा है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको इधर पर रेस्पॉन्स कैप्चर करना है। अब ये जो रेस्पॉन्स हमको मिला है ये एरे फॉर्मेट में मिला है, हम इसको प्रॉपर फॉर्मेट में करेंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम आएंगे नीचे एक्शन स्टेप में और इधर पर हम चूज करेंगे अमेजिंग बेस्ट फीचर है Pabbly का जो कि है इटरेटर। तो यहाँ पर हम चूज करेंगे इटरेटर, इसकी मदद से हमको जो एरे फॉर्मेट में रेस्पॉन्स रिसीव हुआ है उसको हम सिंपल फॉर्मेट में करेंगे, ठीक है। तो कनेक्ट पे क्लिक करते हैं यहाँ पर और चूज एरे में हम इधर पर ये जो प्रीवियस रेस्पॉन्स हमको एरे में मिला है इसको हम इधर पर सिलेक्ट करते हैं, फिर हम इधर पर क्लिक करेंगे save and send test request वाली बटन पे। तो आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर प्रॉपर फॉर्मेट में रेस्पॉन्स मिल गया है। इधर पर फुल नेम मिल गया है, डमी यूजर, मोबाइल नंबर शो हो रहा है, रो इंडेक्स शो हो रहा है, ठीक है। तो अभी हमको यहाँ पर रेस्पॉन्स मिला है रो इंडेक्स टू, ठीक है। आप इधर पर देख सकते हैं डमी यूजर पहले, तो इधर पर हमको रेस्पॉन्स मिल गया है, ठीक है। तो हमारा automation किस तरीके से वर्क करेगा, हमारा automation line by line work करेगा। पहले डमी यूज़र को चले जाएगा, फिर ऑटोमेटिकली जो नेक्स्ट यूज़र है, डमी ट्वेल्व यूज़र जिसका नाम है, उसको मैसेज चला जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपको इधर पर ये प्रोसेस करना है। हमने हमारे automation की जो तीन स्टेप है वो यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। अब हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, send automated Holi wishes on WhatsApp. हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि हम ऑटोमेटिकली Holi Wishes भेज दे हमारे कस्टमर्स को, कॉन्टैक्ट्स को या फिर क्लाइंट्स को, ठीक है, WhatsApp पर। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इधर पर एक्शन स्टेप में आना है और चूज ऐप में आपको इधर पर कोई भी ऑफिशियल whatsapp API चूज करना है। For example WhatsApp cloud API, Wati, Interact etcetera. मेरे यूज़ केस में मैं यूज़ कर रहा हूँ whatsapp cloud API का, तो यहाँ पर मैं चूज़ कर रहा हूँ WhatsApp cloud API. Action event आपको यहाँ पर चूज़ करना है सेंड टेम्पलेट मैसेज और क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो इधर पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है connect WhatsApp cloud API account. तो बेसिकली आपको यहाँ पर जो whatsapp cloud API का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आप यहाँ पर चाहते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको यहाँ पर डालना है टोकन, फ़ोन नंबर आईडी और WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी। और ये तीनों चीज़ें आपको कहाँ से मिलेंगी, तो यहाँ पर आपको पहले whatsapp cloud API का कंप्लीट सेटअप करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर ये तीनों चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। तो कैसे आप whatsapp cloud API का कंप्लीट सेटअप कर सकते हैं, अगर आप सीखना चाहते हैं तो आपको इधर पर लर्न मोर वाली हाइपर लिंक पे क्लिक करना है। तो इधर पर आपको पूरा डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगा, दो वीडियोस भी गिवन है जिसकी मदद से आप whatsapp cloud API का कंप्लीट सेटअप सीख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो वीडियोस गिवन है, कंप्लीट whatsapp cloud API का सेटअप आप इधर से सीख सकते हैं, कैसे परमानेंट टोकन जनरेट कर सकते हैं whatsapp cloud API में, वो भी आप इस वीडियो को देखकर सीख सकते हैं। और यहाँ पर स्क्रीनशॉट्स भी गिवन है जिनको फॉलो करके आप whatsapp cloud API का कंप्लीट सेटअप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी सेटअप करके रखा है, तो मैं सीधे आपको ले चलता हूँ API सेटअप पे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास एक temporary access token, phone number ID और WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी। और ये जो टेम्पररी एक्सेस टोकन है मैं इसको टेस्ट पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहा हूँ, आप इधर पर परमानेंट टोकन भी जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम इस टेम्पररी एक्सेस टोकन को इधर से कर लेते हैं कॉपी और सिंपली हम इधर पर टोकन वाली फील्ड में इसको कर देते हैं पेस्ट। उसके बाद हमको इधर पर फ़ोन नंबर आईडी डालना है, तो फ़ोन नंबर आईडी हम इधर से कॉपी कर लेते हैं और सिंपली इधर पर कर देते हैं पेस्ट। और उसके बाद हमको इधर पर WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी डालना है, तो इसको भी हम इधर से कर लेते हैं कॉपी और सिंपली यहाँ पर कर देते हैं पेस्ट। आपको भी पूरा प्रोसेस कुछ इस तरह करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है सेव वाली बटन पे और आपका जो whatsapp cloud API का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो जाएगा कनेक्ट। अब नीचे आप फील्ड देख सकते हैं, template name, language code, selected template ID, recipient mobile number और बॉडी फील्ड। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर टेम्पलेट चूज करना है जिस पर्टिकुलर टेम्पलेट की मदद से आप WhatsApp पे मैसेज भेजना चाहते हैं। तो मैं इस पर्टिकुलर टेम्पलेट पे काम कर रहा हूँ जिसका नाम है Holi Wishes टेम्पलेट। तो ये टेम्पलेट मैंने यहाँ पर ऑलरेडी क्रिएट करके रखी है, आप इधर पर देख सकते हैं इस पर्टिकुलर टेम्पलेट में काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने मेरी टेम्पलेट सेलेक्ट कर ली है, लैंग्वेज कोड है E N underscore G B.
जो कि इधर पर आप देख सकते हैं इंग्लिश यूके का कोड है, ठीक है। और इधर पर आप सिलेक्टेड टेम्पलेट आईडी भी देख सकते हैं। अब इधर पर रेसिपेंट मोबाइल नंबर में आपको पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट का मोबाइल नंबर देना है जिसको आप WhatsApp पे मैसेज भेजना चाहते हैं। तो इधर पर आपको नंबर मैनुअली टाइप नहीं करना है, यहाँ पर आपको मैपिंग का इस्तेमाल करना है जो कि एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो डेटा मैप आप कैसे करेंगे ये आप देख सकते हैं, प्रीवियस स्टेप का रिस्पॉन्स यहाँ पे शो रहा है। तो कुछ इस तरीके से आपको नंबर मैप करना है। अब ये जो मैंने स्टेप परफॉर्म करी इसको बोलते हैं मैपिंग। इसकी मदद से ही आप हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा और जो भी न्यू कस्टमर का नंबर हमको रिसीव्ड होगा वो नंबर ऑटोमेटिकली इस नंबर की जगह आ जाएगा। ये नंबर चेंज होता जाएगा हमेशा ऑटोमेटिकली क्योंकि हम डेटा मैप कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप इतना मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, इसलिए हम इधर पर मैपिंग का इस्तेमाल करते हैं। अब बॉडी फील्ड में आपको इधर पर वेरिएबल की वैल्यू मैप करना है। अब ये वेरिएबल क्या होता है तो सबसे पहले वो समझते हैं। मैं आपको ले चलता हूँ टेम्पलेट पे। तो इधर पर आप देख सकते हैं मैंने एक स्टैंडर्ड मैसेज ड्राफ्ट करके रखा है जो कि है डियर। इसके बाद कर्ली ब्रेसेस में जो वैल्यू दिख रही है ये है variable. Happy Holi, may the vibrant colours of Holi fill your life with joy, success and prosperity. Wishing you and your loved ones a colourful and blessed Holi. Warm regards ABC company. ठीक है, तो ये जो कर्ली ब्रेसेस में आप वैल्यू देख सकते हैं ये है वेरिएबल। वेरिएबल का इंपॉर्टेंस क्या है? वेरिएबल का इंपॉर्टेंस ये है कि जो भी टेक्स्ट या वैल्यू आप हमेशा डायनेमिक चाहते हैं, मतलब मैसेज ऐसा कैसा जाए लेकिन वो पर्टिकुलर वैल्यू हमेशा चेंज हो जाए, उसको आप इधर पर वेरिएबल की तरह ऐड करते हैं। और वेरिएबल आप जो भी ऐड करते हैं, फॉर एग्जांपल इधर पर मैंने नेम वेरिएबल रखा है, डियर के बाद नेम आ रहा है, तो उसकी सैंपल वैल्यू आपको इधर पर देना है। फॉर एग्जाम्पल इधर पर मैं दे देता हूँ सैंपल वैल्यू डेमो यूजर, ठीक है, जिससे रिकॉग्नाइज हो जाए कि पर्टिकुलर वेरिएबल क्या बोल रहा है। अब इधर पर मैंने एक ही वेरिएबल ऐड करा है, आप आपके यूज केस के अकॉर्डिंग, आपके अकॉर्डिंग मैसेज जैसे भी कस्टमाइज करेंगे आपके अकॉर्डिंग इधर पर वेरिएबल ऐड कर सकते हैं, ठीक है। दो तीन चार जितने वेरिएबल आप ऐड करना चाहते हैं आप रख सकते हैं, मतलब जो भी वैल्यू आप हमेशा डायनेमिक चाहते हैं उसको आप इधर पर वेरिएबल की तरह ऐड करेंगे, ठीक है। और वेरिएबल आप जो भी ऐड करेंगे उसकी वैल्यू आपको इधर पर मैप करना है प्रीवियस स्टेप से, ठीक है। तो इधर पर नेम हम इधर पर मैप कर देते हैं क्योंकि हमने वेरिएबल नेम रख रखा है, तो यहाँ पर मैंने मैपिंग का इस्तेमाल करा, ये मैंने मैप कर दिया, ठीक है। अब आप इधर पर सोच रहे होंगे ये डमी फ़ोन नंबर है तो इस पर WhatsApp मैसेज कैसे जाएगा, तो यहाँ पर मैं इस नंबर को रिप्लेस करूंगा एक वैलिड फ़ोन नंबर के साथ, जिसकी मदद से मैं आपको WhatsApp पे मैसेज शो कर पाऊँ। लेकिन आप जब ये automation बनाएंगे तो आपको इधर पर नंबर मैप ही करना है प्रीवियस स्टेप से, जिसकी मदद से नंबर ऑटोमेटिकली चेंज होता जाए, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब इधर पर whatsapp cloud API template में आपको और भी ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि आप कॉल टू एक्शन बटन्स का यूज़ कर सकते हैं इधर पर, और क्विक रिप्लाई बटन्स का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, जो कि ऑप्शनल है। और इधर पर आप हेडर का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप टेक्स्ट सेलेक्ट करते हैं तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं टेक्स्ट डालता हूँ हैप्पी होली, ठीक है। तो ये जो हैप्पी होली टेक्स्ट है ये हमेशा हेडर में जाएगा, मतलब मैसेज के पहले जाएगा ये, ठीक है। तो आप इसका यूज़ यहाँ पर कर सकते हैं। और अगर आप इधर पर चूज़ करते हैं मीडिया, तो आप इधर पर कोई इमेज, वीडियो, डॉक्यूमेंट या फिर लोकेशन भी मैसेज के पहले भेज सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कि एक बढ़िया सा मैं इधर पर होली का इमेज लगा दूं इधर पर, तो आप इधर पर इमेज चूज़ कर सकते हैं और उस पर्टिकुलर इमेज को आपको इधर पर अपलोड करना है, तो मैसेज के पहले वो हमेशा जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप इधर पर ये बेनिफिट्स का यूज़ कर सकते हैं WhatsApp cloud API में। Pabbly Connect में वापस चलते हैं। इधर पर मैं इस नंबर को रिप्लेस करता हूँ एक वैलिड फ़ोन नंबर के साथ, जिसकी मदद से मैं आपको WhatsApp पे मैसेज शो कर पाऊँ। तो यहाँ पर मैं एक वैलिड फ़ोन नंबर डाल देता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैंने एक वैलिड फ़ोन नंबर डाल दिया है। अब हम इधर पर क्लिक करते हैं सेव एंड टेस्ट रिक्वेस्ट वाली बटन पे, और आप इधर पर देख सकते हैं हमको यहाँ पर एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। कॉन्टैक्ट इनपुट में वैलिड फ़ोन नंबर शो हो रहा है और इधर पर मैसेज स्टेटस एक्सेप्टेड शो हो रहा है। तो जब आपको कुछ इस तरीके का रेस्पॉन्स रिसीव होगा, मतलब आपका automation सक्सेसफुली वर्क कर रहा है और आपके पर्टिकुलर कस्टमर को WhatsApp पे एक ऑटोमेटेड WhatsApp मैसेज चला गया है होली विश के साथ, ठीक है। तो आइए चेक करते हैं WhatsApp पे। मैं आपको ले चलता हूँ WhatsApp पे, और जी हाँ दोस्तों, आप इधर पर देख सकते हैं ऑटोमेटिकली हमको यहाँ पर एक न्यू मैसेज रिसीव हुआ है। Dear dummy user, happy Holi. May the vibrant colors of Holi fill your life with joy, success and prosperity. Wishing you and your loved ones a colorful and blessed Holi. Warm regards, ABC Company. तो आप इधर पर देख सकते हैं जो मैंने टेम्पलेट में मैसेज ड्राफ्ट करके रखा है, ऐसा का ऐसा मैसेज हमको यहाँ पे रिसीव्ड हो गया है और वेरिएबल की जगह यहाँ पर नेम आ गया है डमी यूजर ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप ऑटोमेटिकली आपके loved ones, contacts, clients, customer सबको होली पर विश भेज सकते हैं WhatsApp cloud API की मदद से। मतलब आपको टेम्पलेट बनाना है एक WhatsApp cloud API में और Pabbly Connect की मदद से आप ऑटोमेटिकली एट अ टाइम सबको WhatsApp पे मैसेज भेज सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से automation वर्क करता है। आइए समराइज करता हूँ कि इस पूरे automation में हमने क्या करा है। तो इस automation में ट्रिगर में हमने लिया स्केड्यूल। सबसे पहले हमने हमारे workflow को स्केड्यूल कर दिया एक टाइम के लिए, मतलब हमारा workflow एक ही बार ट्रिगर हो 10 बजे। हमने इधर पर डेट एंड टाइम भी सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। उसके बाद हमने इधर पर एक्शन स्टेप में लिया गूगल शीट और गेट रोज की मदद से हमने जो कस्टमर की डिटेल्स ऐड करके रखी हैं उसको हमने फेच करा Pabbly Connect में। फिर हमने इधर पर इटरेटर बाय Pabbly का यूज़ करा, जिसकी मदद से हमको जो एरे फॉर्मेट में रेस्पॉन्स रिसीव हुआ था उसको हमने इधर पर प्रॉपर फॉर्मेट में करा। और फिर हमने लास्ट एक्शन स्टेप में लिया WhatsApp cloud API. Action event हमने लिया सेंड टेम्पलेट मैसेज, जिसकी मदद से हमने WhatsApp पर हमारे कॉन्टैक्ट्स को, कस्टमर्स को WhatsApp पे एक होली विश भेज दिया, एक मैसेज भेज दिया ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ये automation वर्क करता है। अगर आप भी इस पूरे automation पे वर्क करना चाहते हैं, अगर इस workflow को टेस्ट करना चाहते हैं, तो इस workflow की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। तो आप बड़े ही आसानी से सेम workflow को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस workflow में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी इंडिकेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपको कोई डाउट है या कोई क्यूरी है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपकी कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप हमको रीच आउट कर सकते हैं इस पर्टिकुलर लिंक पे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।